हेलो दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय का अध्ययन करने जा रहे हैं वो है परमानू की सनरचना structure of atom हम यह देख चुके हैं कि विभिन्न पदार्थों का अस्तित्व उन परमानूं के कारण होता है जिन से वे बने होते हैं लेकिन किसी एक तत्व का परमानूं दूसरे तत्व के परमानूं से भिन्न क्यों होता है और क्या पर्माणू वास्तम में अविभाज्य होते हैं इन प्रश्णों के उत्तर हम इस और आने वाले कुछ विडियो में देखेंगे पदार्थों में अवशोशित कणों की प्रकृती जानने के लिए आईए हमें क्रिया कल करें सूखे बालों पर कंगी कीजिए अब इस कंगी को छोटे कागस के टुकडों के नस्दीक ले जाइए आप क्या देखते हैं जी हाँ कंगी कागस के छोटे टुकडों को आकर्शित करती है इस क्रिया कल्प से हम ये निशकर्श निकाल सकते हैं कि दो वस्तुओं को आपस में रगडने से उनमें विद्योत आवेश आजाता है ये आवेश कहां से आता है इसका उत्तर तब मिला जब ये पता चला कि परमानू विभाज्य है और आवेशित पनों से बना है उन्नीसवी सदी तक वैज्यानिकों ने ये पता लगा लिया था कि परमानू साधारन और अविभाज्यकन नहीं है बलकि इसमें कम से कम एक अवपरमानुकन सद अटोमिक पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन विद्यमान है 1886 में यूजिन गूलस्टीन ने एक और अव परमानुकन की खोजगी जिसका आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर किन्तु विप्रीत था और द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन की अपेक्षा 2000 गुणा अधिक था इन कणों को प्रोटॉन नाम दिया गया अब सबसे बड़ा प्रश्ण ये था कि ये कण परमानुकी सनरचना किस प्रकार करते हैं इसको समझने के लिए कई वैज्ञानिकों ने भिन भिन प्रकार के मॉडलों को प्रस्तुत किया आए सबसे पहले हम जे जे थॉमसन के परमानु मॉडल थॉमसन्स अटॉमिक मॉडल का अध्ययन करें Thompson ने परमाणू की सनरचना से संबंधित एक मॉडल प्रस्तुत किया जो तर्बूज की तरह था इसकी अनुसार परमाणू में धन आवेश तर्बूज के खाने वाले लाल भाग की तरह बिखरा है जबकि इलेक्ट्रॉन धनावेशित गोले में तर्बूज के बीज की भाती धसे हैं Thompson ने प्रस्तुत किया कि एक परमाणू धनावेशित गोले का बना होता है और इलेक्ट्रॉन उसमें धसे होते हैं दो रिनात्मक और धनात्मक आवेश परिमान में समान होते हैं इसलिए परमाणू वैद्युतियर रूप से उदासीन होते हैं यद्यपी Thompson के मौडल से परमाणू के उदासीन होने की व्याख्या तो हो गई किन्तु दूसरे वैज्यानिकों द्वारा किये गए प्रयोगों को इस मौडल के द्वारा समझाया नहीं जा सका Ernest Rutherford ये जानने के चुप थे कि इलेक्ट्रॉन परमाणू के भीतर कैसे व्यवस्थित हैं उद्धों ने एक प्रयोग किया इस प्रयोग में तीज गती से चल रहे अलफा कणों को सोने की पन्नी पर टकराया गया रदफोर्ड ने सोने की पन्नी इसलिए चुनी क्योंकि वे बहुत पतली परच्चाहते थे सोने की ये पन्नी एक हजार परमाणू के बराबर मोटी थी अलफा कण दुई आवेशित हीलियम कण होते हैं अतह ये धनावेशित होते हैं और क्योंकि इनका द्रव्यमान चार यू होता है इसलिए तीव्र गती से चल रहे इन अलफा कणों में परियाप्त उर्जा होती है रदरफोर्ड का ये अनुमान था कि अलफा कण सोने के परमाणूं में विद्यमान अव परमाणों के द्वारा विक्षेपे थोंगे चूकि अलफा कण प्रोटॉन से बहुत अधिक भारी थे इसलिए उन्होंने इनके अधिक विक्षेपण की आशा नहीं की थी क्या अलफा कण प्रकीर्णन प्रयोग का परिणाम रदरफोर्ड के आशा अनुसार था नहीं बलकी इस प्रयोग ने आशा के बिल्कुल विप्रीत परिणाम दिया एक तेज गती से चल रहे अधिकतर अलफा कण सोने की पन्नी से सीधे निकल गए दो कुछ अलफा कण पन्नी के द्वारा बहुत छोटे कोण से विक्षेपित हो गए तीन, आश्चर्य जनक रूप से प्रत्येक 12,000 कणों में से एक कण वापस आ गया अलफा कण प्रकीर्णन प्रयोग के आधार पर रदफोड ने निम्न परिणाम निकाले एक, परमानू के भीतर का अधिकतर भाग खाली है क्योंकि अधिकतर अलफा कण बिना विक्षेपित हुए सोने की पन्नी से बाहर निकल जाते हैं दो, बहुत कम कण अपने मार्क से विक्षेपित होते हैं जिससे ये ग्यात होता है कि परमानू का धन आवेशे भाग बहुत कम होता है तीन, बहुत कम अलफा कण 180 डिग्री पर विक्षेपित हुए थे जिससे ये संकेत मिलता है कि सोने के परमानू का पूर्ण धनावेशित भाग और द्रव्यमान परमानू के भीतर बहुत कम आयतन में सीमित है चार, प्राप्ट आकणों से उन्होंने ये निशकर्ष निकाला कि नाभिक की त्रज्या, परमानू की त्रज्या से 10 का घात 5 गुणा छोटी है अपने प्रयोगों के आधार पर रदफोर्ड ने परमानू का नाभिकिया मॉडल, नूकलियर मॉडल प्रस्तुत किया एक, परमानू का केंद्र धनावेशित होता है, जिसे नाभिक, नूकलियस कहते हैं एक परमानू का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में होता है दू, इलेक्ट्रोन नाभिक के चारो और व्रित्ताकार कक्षा, सर्क्यूलर और्बित में चक्कर लगाते हैं क्या रदफोर्ट के मॉडल में कोई कम्या थी? जी हाँ, व्रित्ताकार कक्षा में चक्रन करते हुए इलेक्ट्रोन का स्थाई हो पाना संभव नहीं है इलेक्ट्रोन एक आवेशित कण है, जो व्रित्ताकार कक्षा में त्वरित होगा त्वरण के दोरान इलेक्ट्रोन से उर्जा का विकीरन होगा और वो नाभिक से टक्रा जाएगा लेकिन यदि ऐसा होता तो परमानू अस्थिर होता जबकि हम जानते हैं कि परमानू स्थाई होते हैं रदर्फोर्ड के मॉडल पर उठी आपत्यों को दूर करने के लिए नील्स बोर्ड ने परमानू की सनरचना के बारे में ये अवधारनाएं प्रस्तुत की एक, इलेक्ट्रॉन केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चकर लगा सकते हैं जिन्हें इलेक्ट्रॉन की स्थिर कक्षा, स्टेशनरी ओबिट कहते हैं दो, जब इलेक्ट्रॉन इस स्थिर कक्षा, स्टेशनरी ओबिट में चकर लगाते हैं तो उनकी उर्जा का विकीरण नहीं होता है। इन कक्षाओं को उर्जास्तर, Energy Levels कहते हैं। ये कक्षाओं K, L, M, N या 1, 2, 3, 4 संख्याओं के द्वारा दिखाई जाती हैं। क्या परमाणू में केवल प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन ये दो ही कन विद्यमान होते हैं। 1932 में James Chadwick ने एक और अवपरमाणू कन का खोज निकाला, जो अनावेशित और द्रव्यमान में प्रोटॉन के बराबर था। अतह इसका नाम Neutron पड़ा। Hydrogen को छोड़कर ये सभी परमाणू के नाभिक में होते हैं। सामान्य तह Neutron को N से दर्शाया जाता है। परमाणू का द्रव्यमान नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और Neutron के द्रव्यमान के योग के द्वारा प्रकट किया जाता है। इस विडियो में हमने परमाणू की सनरचना, स्ट्रक्चर ओफ आटम का अध्ययन किया। अगले विडियो में हम कक्षाओं में Electrons के वित्रण, Distribution of Electrons in Orbits के बारे में जानेंगे। अगले